आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello to everyone. Question कह रहा है कि आपको एक ऐसे कंपाउंड का एग्जांपल दे रहा है जिसमें oxidation number जो है किसी भी एटम का वो क्या है, fractional है। सो फॉर एग्जांपल सपोज कर लो हम यहाँ पर ले लेते हैं एक एग्जांपल Na2S4O6। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं सल्फर के ऑक्सीडेशन स्टेट की, सल्फर के अगर मैं ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करती हूँ तो अगर आप यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे सल्फर की, that will come out to be fractional. Fractional से मतलब आप समझ ही गए होंगे, मतलब कोई भी फ्रैक्शन आ सकता है, like half, half is a fraction, और आप कह सकते हैं two by three. These are the example of the just the fraction की फ्रैक्शन क्या होता है। सो, अब हम यहाँ पर इस वाले कंपाउंड में देखते हैं कि सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट फ्रैक्शन आती है या नहीं आती है। सो, आप देखो, अगर आपको oxidation number निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जिसका हमें oxidation number निकालना है उसको हम एक्स ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सल्फर के oxidation number को एक्स ले लिया है, पर यहाँ पर उसके चार एटम्स हैं तो हम उसको मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से। फिर हम प्लस कर देते हैं oxidation number of other compound, other species in the compounds. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास सोडियम प्रेजेंट है, उसकी oxidation number की अगर मैं बात करती तो वो होता है हमारा प्लस वन, और दो एटम्स प्रेजेंट है तो आप उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए टू से। फिर आप प्लस कर देंगे oxidation number of oxygen का। ऑक्सीजन का oxidation number की अगर मैं बात करती हूँ तो वो होता है माइनस टू फॉर एक ऑक्सीजन एटम के लिए, छह प्रेजेंट है तो आप उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए सिक्स से, which will be equal to the overall charge present on the compound. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस पूरे कंपाउंड में कोई भी चार्ज प्रेजेंट नहीं है, so it will be equal to zero. अब आप बस x के लिए इसको सॉल्व कर लीजिए। So four x plus two minus twelve will be equals to zero, और आप कह सकते हैं कि जो हमारा फोर एक्स होगा वो हमारा टेन के इक्वल आ जाएगा, और आप कह सकते हैं कि जो हमारा x होगा वो आपका इक्वल आ जाएगा फाइव बाय टू के। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारी सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हमारी आ रही है five by two, that is a fraction. So I hope this answer your query. Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।